Hello friend, free cooking YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। Friend 50 plus free cooking and baking courses देखने के लिए आपको हमारे free cooking चैनल के होम पेज से प्लेलिस्ट पर जाना है। प्लेलिस्ट पर आपको 50 plus free cooking and baking courses courses की सभी रेसिपियां देखने को मिलेगी। ओके फ्रेंड्स, आप इन सभी कोर्सेज की सभी रेसिपियों को 200 ml या फिर 250 ml cup set दोनों में से कोई से भी कप सेट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। फ्रेंड, आज हम अपने ड्राई मसाला कोर्स की तरफ आगे बढ़ते हैं। इस कोर्स की recipe number seven Maggi magic masala की रेसिपी हम आपके साथ शेयर करने आए हैं। फ्रेंड, हमारी बताई गई रेसिपी से market style Maggi magic masala बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपको हमारे इस मसाले में मार्केट जैसा ही टेस्ट मिलने वाला है। ये मैगी मसाला आपको देखने में और टेस्ट में मार्केट जैसा ही देखने को मिलेगा। फ्रेंड, मैगी मसाला पाउडर की रेसिपी को देखने के बाद और रेसिपी के पसंद आने के बाद इस रेसिपी को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्टी टेस्टी और आसान तरीके से मैग्गी मैजिक मसाला कैसे बनाया जाता है। मैं यहाँ पर मैगी मसाला बनाने के लिए सबसे पहले यूज होने वाले खड़े मसाले ले रही हूँ। मैगी मसाले को टेस्टी बनाने के लिए हमें सबसे पहले खड़े मसालों को रोस्ट करना है। खड़े मसालों में मैं ले रही हूँ साबुत धनिया, इसके बाद मैं ले रही हूँ साबुत जीरा। मसाले को टेस्टी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ हरी सौंफ, इसके बाद मैं ले रही हूँ लौंग। अब मैं ले रही हूँ साबुत काली मिर्च। अब मैं ले रही हूँ छोटी हरी इलायची। छोटी हरी इलायची के बाद मैं ले रही हूँ मेथी के दाने। मैगी मसाला में फ्लेवर देने के लिए मैं ले रही हूँ आधे इंच के करीब दालचीनी का टुकड़ा। मैं यहाँ पर एक बड़े साइज का तेज पत्ता ले रही हूँ। अगर आपके तेज पत्ता का साइज छोटा है तो आपको दो छोटे तेज पात लेने हैं। फ्रेंड, मसालों को रोस्ट करते समय हमारा तेजपात अच्छे तरीके से रोस्ट हो जाए, इसके लिए मैं तेजपात के छोटे-छोटे टुकड़े कर रही हूँ। मैगी मसाला बनाने के लिए मैं ले रही हूँ सूखी साबुत लाल मिर्च। लाल मिर्च के टुकड़े करके लाल मिर्च को रोस्ट करना है। सभी खड़े मसालों को पैन में डालने के बाद अब मैं गैस को ऑन कर रही हूँ। अब मैं अपने इन सभी खड़े मसालों को मीडियम फ्लेम पर मसालों के गर्म होने तक रोस्ट करूंगी। फ्रेंड, मसालों को बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बस मसालों को इतना रोस्ट करना है कि आपके मसाले अच्छे तरीके से गर्म हो जाएं। फ्रेंड, मसालों को रोस्ट करते हुए एक से डेढ़ मिनट हो गया है। मसालों को रोस्ट करने के बाद मसालों को हाथ से छूकर देखना है कि मसाले अच्छे तरीके से गर्म हुए हैं या नहीं। फ्रेंड, मेरे मसाले अच्छे तरीके से गर्म हो गए, मैं गैस को बंद कर रही हूँ। फ्रेंड, आपको अपने खड़े मसालों को रोस्ट करने में अपनी गैस की हीट के अकॉर्डिंग एक से दो मिनट का समय लग सकता है। खड़े मसाले के रोस्ट हो जाने के बाद इन्हें एक प्लेट में करना है। फ्रेंड, अब मैं अपने इन सभी मसालों को ठंडा करने के लिए रख रही हूँ। फ्रेंड, मैगी मसाला में यूज होने वाले नमक को मैं हल्का सा रोस्ट कर रही हूँ। फ्रेंड, नमक को रोस्ट करने से हमारा मैगी मसाला सोगी नहीं होगा, एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी में बनकर तैयार होगा। नमक को बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, लो फ्लेम पर सिर्फ आधा मिनट के लिए ही रोस्ट करना है। फ्रेंड, नमक को रोस्ट करते हुए मुझे आधा मिनट हो गया है, अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ।
अब मैं अपने इसी रोस्टेड नमक को एक बाउल में कर रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड, कुछ मिनट में ही हमारे सभी खड़े मसाले ठंडे हो गए हैं। अब मैं इन मसालों का पाउडर बनाने के लिए इन्हें मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। खड़े मसालों को मिक्सी के जार में डालने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ दानेदार चीनी। अब मैं चीनी के साथ इन सभी खड़े मसालों को मिक्सी में घुमाकर इन सब का बारीक पाउडर बनाकर तैयार करूँगी। ये देखिए फ्रेंड, मिक्सी में घुमाने के बाद खड़े मसालों का बारीक पाउडर बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इन मसालों के साथ पाउडर फॉर्म वाले मसाले यूज करूँगी। सबसे पहले मैं ले रही हूँ अदरक का पाउडर। अदरक के पाउडर को मिक्सी के जार में डालना है। इसके बाद मैं ले रही हूँ हल्दी पाउडर। यहाँ पर मैं ले रही हूँ अमचूर पाउडर। मैगी मसाला में कलर देने के लिए मैं ले रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। फ्रेंड, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर खाने में कम तीखी होती है, यह कलर देने का ज़्यादा काम करती है। इसके बाद मैं ले रही हूँ रोस्टेड नमक, जिस नमक को हमने रोस्ट किया था। अब मैं ले रही हूँ कॉर्नफ्लोर पाउडर। फ्रेंड, मैगी मसालों को टेस्टी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ गार्लिक पाउडर। इसके बाद मैं ले रही हूँ वाइट ओनियन पाउडर। आप इसकी जगह रेड ओनियन पाउडर भी यूज कर सकते हैं। गार्लिक एंड ओनियन पाउडर आपको ग्रोसरी शॉप पर या फिर ऑनलाइन आसानी से मिल जाएगा। अब मैं इन सभी मसालों को आधा से एक मिनट के लिए मिक्सी में घुमाऊंगी, जिससे हमारे सभी मसाले अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएं। ये देखिए फ्रेंड, मिक्सी में घुमाने के बाद हमारे सभी मसाले आपस में मिक्स हो गए हैं। इन सभी मसालों में कोई लम्स ना रहे, इसके लिए मैं इन सभी मसालों को छलनी में छान रही हूँ। मसालों को छलनी में छानने से हमारा मसाला एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी में बनकर तैयार होगा। फ्रेंड, अगर आपको अपने मैगी मसाला पाउडर को बिना ऑनियन और बिना गार्लिक के बनाकर तैयार करना है तो आपको यहाँ पर गार्लिक और ऑनियन पाउडर को स्किप करना है। ऐसा करने से आपका Maggi masala without garlic and onion के बनकर तैयार होगा। ये देखिए फ्रेंड, सभी मसालों को छानने के बाद हमारा परफेक्ट कंसिस्टेंसी में मैगी मसाला पाउडर बनकर तैयार हो गया है। फ्रेंड, मार्केट में मिलने वाली रेसिपी में जो मसाला यूज होता है वह हाथ का बना हुआ मैगी मसाला पाउडर होता है। अपने हाथ से बने हुए मैगी मसाला पाउडर में खुशबू और टेस्ट दोनों ही बहुत अच्छे होते हैं। आप अपने इस मसाले को किसी भी रेसिपी में यूज कर सकते हैं। फ्रेंड, अगर आप अपनी बनाई गई रेसिपी में एमएसजी पसंद करते हैं तो आपको इन सभी मसालों को छानने के बाद इस अजीनोमोटो को इस मसाले में मिक्स करना है। मार्केट में मिलने वाले मैगी मसाला पाउडर में एमएसजी मिक्स होता है। अजीनोमोटो को इस मसाले में मिक्स करने के बाद आपको अपना मैगी मसाला मार्केट जैसा मैगी मसाला जैसा ही दिखाई देगा। फ्रेंड, मुझे अपने इस मसाले में एमएसजी मिक्स नहीं करना है, इसलिए मैं इसको स्किप कर रही हूँ। फ्रेंड, आपको अपने मैगी मैजिक मसाला पाउडर को एयरटाइट कंटेनर में करके छः महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। फ्रेंड, हमारी बताई गई रेसिपी से यह मसाला सात से आठ बड़े चम्मच और वेट में पचास से पचपन ग्राम मैगी मसाला पाउडर बनकर तैयार होता है। अब मैं आपको अपने इस मैगी मैजिक मसाला पाउडर की फाइनल प्लेटिंग करने के बाद आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड, हमने अपने मैगी मसाला पाउडर की फाइनल प्लेटिंग कर दी है। ये देखिए फ्रेंड, हमारे मैगी मसाला पाउडर में कितना अच्छा कलर आया है और टेस्ट में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। फ्रेंड्स, आपको अपने बनाए गए मैगी मसाला पाउडर को एयरटाइट कंटेनर में करके स्टोर करके रखना है। फ्रेंड्स, हमारी बताई गई रेसिपी से आप अपने घर पर इस मैगी मसाले को ज़रूर बनाएं, क्योंकि हम अपनी बहुत सारी रेसिपियों में इस मसाले को यूज करने वाले हैं, जिससे हमारी रेसिपी और भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होएगी। फ्रेंड, अगर आपको हमारे ड्राई मसाला कोर्स में recipe number seven मैगी मसाला पाउडर की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस रेसिपी की वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बराबर में बने बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। बेल आइकन को दबाने से आपको हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। इस रेसिपी को देखने के बाद अपने अनुभव हमारी इस रेसिपी के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मार्केट जैसे टेस्ट वाली मैगी मसाला पाउडर की रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस कोर्स की recipe number eight new flavour से बनी मसाला पाउडर की रेसिपी हम आपके साथ जल्द ही शेयर करने वाले हैं। ओके फ्रेंड, फिर मिलेंगे। Bye bye.